Hello guys welcome back with another video so आज हम लोग बात करेंगे अभी नया फ़ोन में जो हम लोगों का messaging app आता है, वो google messaging app आता है। तो उसमें जो मैंने मेन इशू फेस किया है कि ऐसे बहुत सारे मैसेजेस रहते हैं तो कोई कैटेगराइज्ड मैसेज नहीं रहता है कि ये वाली पर्सनस के मैसेज है, ये ओ टी पीज़ है। तो मैं ये आपको दिखाऊँगा कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, पहले अपना Message app ओपन करना है। यहाँ पे आज जाना है सेटिंग्स, जनरल, मैसेज ऑर्गेनाइजेशन। इसको अगर ऑन कर देंगे तो मैसेज एक के कैटेगरीज आ जाएँगे जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। और इसको अगर आप ऑन करेंगे तो ओटीपी ऐसे जनरली हम लोग को एक दिन के अंदर तो ज़रूरत होता है ना, तो यहाँ पे ये ऑप्शन ऑन कर देंगे तो ओटीपी ऑटो डिलीट हो जाएगा 24 घंटे के बाद। तो बहुत सारे मैसेजेस में आपका मैसेज बॉक्स ओवरलोडेड नहीं होगा, ठीक है। तो अभी देखिए ये आ गया है मेरा पर्सनलाइज्ड, जैसे यहाँ पे पर्सनल ट्रांजैक्शंस ऐसे अलग-अलग तरीके से आप देख सकते हैं, ऑफर्स, ओ टी पीस, ठीक है। तो यही ऐसे तरीके कर सकते हैं और मेरे लिए तो ये काफ़ी हेल्पफुल है। बट मैं और एक चीज़ मेंशन करना चाहूँगा, अभी वन प्लस के कुछ फ़ोन में ये फीचर अभी तक आया नहीं है, तो I guess वो लोग अपडेट के साथ ये बहुत भेज दे, क्योंकि ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। मेरा Realme G T master edition है, इसमें आ रहा है, तो देखते हैं, ठीक है, बाय।